अधिकतम लोग जब term insurance पॉलिसी खरीद लेते हैं तो वह सोचते हैं कि चलो यार, मैंने बहुत अच्छी पॉलिसी खरीद ली है और अब क्या है कि हमको अपने इस पॉलिसी की प्रीमियम जमा करना है और कल की डेट में अगर मैं अपने परिवार के साथ नहीं होता हूँ, मैं इस दुनिया में नहीं होता हूँ, तो मेरे परिवार को, मेरे बच्चों को किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी, कम से कम कोई आर्थिक समस्या नहीं होगी, क्योंकि बीमा कंपनी से बीमे की रकम की वापसी हो जाएगी। मुझे लगता है कि अगर आपने term insurance पॉलिसी खरीदी है तो आपकी सोच भी ऐसी होगी, और अगर आप term insurance पॉलिसी खरीदने के लिए सोच रहे हैं तो मुझे यह भी विश्वास है कि आप इसी सोच के साथ इस term insurance पॉलिसी को खरीदने का विचार कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप term insurance पॉलिसी खरीद चुके हैं या खरीदने का विचार कर रहे हैं तो मैं आपसे यह कहूँगा कि सबसे पहले आप इस video को ध्यान से देखिए और उसके बाद ही आप यह फैसला कीजिए कि आपको एक term insurance पॉलिसी खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, और यदि आप खरीद चुके हैं तो आपको यह पॉलिसी आगे चलाना चाहिए या नहीं चलाना चाहिए। हालांकि मैं आपसे यह कहूँगा कि आप इस पूरी video को ध्यान से देखिएगा, उसके बाद ही किसी निर्णय पर पहुंचिएगा। देखिए, यह सच्चाई है, चाहे आप किसी भी jeevan bima कंपनी की पॉलिसी कर लें। हालांकि अगर आप jeevan bima अभिकर्ताओं से, jeevan bima एजेंटों से अगर आप बात करेंगे तो हर कंपनी का एजेंट अपने कंपनी को सबसे बेहतर कंपनी बताएगा। यानी आपको इस सच्चाई का आंकड़ा तो बिल्कुल भी नहीं होगा, खासतौर से एजेंटों के जरिए यह आंकड़ा नहीं होगा कि term insurance पॉलिसी खरीदने के लिए कौन सी jeevan bima पॉलिसी या कौन सी jeevan bima कंपनी सबसे बेहतर है। तो इसके लिए हालांकि मैंने पिछली video में भी जानकारी दी है, यहाँ भी आपको बताना चाहूँगा कि term insurance पॉलिसी खरीदने के लिए आपको इंटरनेट पर गहन अध्ययन करना चाहिए, खासतौर से बीमा पॉलिसी खरीदने से पहले। लेकिन अगर आपने बीमा पॉलिसी खरीद ली है और आपकी बीमा पॉलिसी एक term insurance पॉलिसी है, तो कई ऐसी परिस्थितियां होती हैं जब बीमा कंपनी अगर इन परिस्थितियों के तहत मृत्यु दावा होता है तो ऐसे मृत्यु दावे का भुगतान नहीं करती हैं। तो यह परिस्थितियां क्या हैं और किस-किस कंडीशन में बीमा कंपनियां मृत्यु दावे का भुगतान नहीं करती हैं, आइए अब उसको जानते हैं। तो इसका जो सबसे पहला कारण होता है वह होता है कि अगर ग्राहक गलत सूचना देता है, मतलब अपनी बीमा कंपनी को अगर वह गलत जानकारी देता है तो ऐसी कंडीशन में उसकी पॉलिसी का मृत्यु दावा निरस्त किया जा सकता है। देखिए, अगर आप term insurance को ध्यान देंगे तो term insurance एक ऐसा jeevan bima है जो दो लोगों के बीच एक शुद्ध समझौता होता है। इन दो लोगों में एक वह jeevan bima कंपनी होती है जो बीमा पॉलिसी बेचती है और जो दूसरा व्यक्ति है वह वह बीमा धारक है जो पॉलिसी खरीदता है। यानी कि अगर आप पॉलिसी खरीद रहे हैं तो आप दूसरा पक्ष हैं। पहला पक्ष आपकी jeevan bima कंपनी और दूसरा पक्ष आप होते हैं।
तो यह जो term insurance पॉलिसी है, यह आप दो लोगों के बीच एक समझौता होता है, एक एग्रीमेंट होता है। आप जिस कंपनी से term insurance पॉलिसी खरीदने की सोच रहे हैं या खरीदे हैं, आप उस कंपनी के ऊपर यह भरोसा करते हैं कि कल की डेट में अगर आप इस दुनिया में नहीं होते हैं तो आपकी वह जीवन बीमा कंपनी आपके नॉमिनी को, आपने अपनी पॉलिसी में जिसको नॉमिनी बनाया है, उस नॉमिनी को आपने जितने का बीमा खरीदा है उसका भुगतान कर देगी। भाई यही तो वजह होती है कि आप उस जीवन बीमा कंपनी से पॉलिसी खरीदते हैं और उस पॉलिसी की जो भी प्रीमियम होती है समय समय पर जमा करते हैं। तो यह तो आपका पक्ष होता है, लेकिन यहाँ पर दूसरा पक्ष जीवन बीमा कंपनी का भी है। जीवन बीमा कंपनी भी इस समझौते में आपसे कुछ उम्मीदें करती हैं। जीवन बीमा कंपनी की उम्मीद क्या होती है कि वह बीमा धारक पर यह भरोसा करती है, यानी कि वह आपके ऊपर यह विश्वास करती है कि आप अपने विषय में सभी सही और सटीक जानकारी अपनी बीमा कंपनी को देंगे। जैसे में आप term insurance पॉलिसी खरीदने से पहले जो आप प्रस्ताव पत्र या जो फॉर्म भरते हैं, उस फॉर्म में अपनी उम्र का सही विवरण देंगे। आप अपने जॉब के विषय में सही विवरण देंगे। आप अपनी आदतों के विषय में सही सही जानकारी उस फॉर्म में देंगे। आप अपने स्वास्थ्य समस्याओं के विषय में, यदि आप किसी बीमारी को झेल रहे हैं या पहले कभी झेल चुके हैं तो उसकी सटीक और सही जानकारी आप उस फॉर्म में देंगे। आपके परिवार में अगर किसी की तबीयत खराब चल रही है या पहले कभी खराब थी तो उसका विवरण भी जब आप बीमा करते हैं तो उसमें आप सटीक तरीके से देते हैं। जब आप यह फॉर्म भरकर अपनी जीवन बीमा कंपनी को प्रस्तुत करते हैं तो आपकी वह जो जीवन बीमा कंपनी है, आपके द्वारा दिए गए विवरणों के ही आधार पर वह यह निर्णय लेती है कि आपको जीवन बीमा पॉलिसी यानी कि आपकी वह जो term insurance पॉलिसी है आपको देना है या नहीं देना है। पहला चीज़। दूसरा चीज़, अगर आपकी वह जीवन बीमा कंपनी आपको जीवन बीमा पॉलिसी यानी कि term insurance पॉलिसी देने के लिए तैयार हो जाती है तो वह आपके द्वारा दिए गए विवरण के ही आधार पर यह निर्णय लेती है कि वह आपसे कितना प्रीमियम कलेक्ट करेगी। अब यदि मृत्यु दावे के बाद यह पता चलता है कि आपने जो फॉर्म भरा था उस प्रपत्र में जो आपने जानकारी दी थी उसमें से कोई एक या एक से अधिक जानकारी जानबूझकर या अनजाने में भी छिपाई है, जिससे कि आपका जीवन बीमा यानी कि वह जो term insurance पॉलिसी है वह प्रभावित हो सकती थी, तो ऐसी कंडीशन में वह जो जीवन बीमा कंपनी है वह आपके मृत्यु दावे को निरस्त कर सकती है। उम्मीद करता हूँ यहाँ पर जो जानकारी मैंने दिया है यह जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, लेकिन अगर कोई कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आपको उसका उत्तर दे दूं।
दूसरा महत्वपूर्ण चीज़ होता है जिसके कारण कि मृत्यु दावा नहीं मिलता, खासतौर से term insurance पॉलिसी में नहीं मिलता, वह होता है प्रीमियम भुगतान न करना। अधिकतम बीमा धारकों की यह आदत होती है कि वह प्रीमियम जमा करने की तिथि भूल जाते हैं। कई बार समस्याओं की वजह से भूल जाते हैं, या यूँ कहूँ कि समस्याओं की वजह से वह अपनी प्रीमियम समय से जमा नहीं कर पाते और कभी-कभी गलती से भूल जाते हैं। और जब प्रीमियम जमा नहीं होती है उस दौरान अगर बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है, या इसको अगर दूसरे शब्दों में कहूँ तो मैं यह कह सकता हूँ कि जब बीमा धारक की मृत्यु होती है, अगर उस समय उस बीमा धारक के term insurance पॉलिसी की प्रीमियम जमा नहीं है तो ऐसी पॉलिसी में भी मृत्यु दावे का भुगतान नहीं होता है। तो अगर आप एक term insurance पॉलिसी खरीदे हैं तो आपको यह हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आपके प्रीमियम का ड्यू डेट कब आ रहा है और ड्यू डेट से एक महीने पहले तक ही आपको अपनी प्रीमियम जमा कर देनी चाहिए। अगर आपकी आदत है, आप जानबूझकर या अनजाने में ही सही बार-बार प्रीमियम जमा करना भूल जाते हैं, तो आपके लिए हमारा सुझाव होगा कि आप जो है आपके घर में जो कैलेंडर होता है उस कैलेंडर में प्रीमियम ड्यू के मंथ को जो है, मतलब जिस मंथ में प्रीमियम आती है उसकी जो लास्ट डेट है उसको मार्क कर लें, ताकि जब प्रीमियम का समय, मतलब जब प्रीमियम जमा करने का समय आए तो आप कैलेंडर देखें तो आपको यह पता चल जाए कि अभी आपको आपके jeevan bima पॉलिसी यानी term insurance पॉलिसी की प्रीमियम जमा करनी है। दूसरा चीज़ आप यह भी कर सकते हैं कि आप ईसीएस और नैज जैसी सेवाओं का लाभ भी ले सकते हैं। अगर आप विस्तार से जानना चाहते हैं नैज सेवा क्या होती है, ईसीएस सेवा क्या होती है, तो इसके लिए आप अपने नज़दीकी जीवन बीमा एजेंट से संपर्क कर सकते हैं। हालांकि आपकी सुविधा के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया जा रहा है। यदि आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप अपने नज़दीकी जो जीवन बीमा के एजेंट हैं और जो प्रोफेशनल जीवन बीमा एजेंट हैं उनकी जानकारी आपको मिल जाएगी। आप उनसे संपर्क करके जीवन बीमा की पॉलिसी समझ सकते हैं, आप उनसे किसी भी तरह का सहयोग ले सकते हैं। आइए अब हम अगली जानकारी पर चलते हैं। इसके बाद अगला महत्वपूर्ण कारण होता है जिसके कारण कि term insurance पॉलिसी में मृत्यु दावा नहीं मिलता है, वह होता है मेडिकल विवरण छिपाना। देखिए, जब कोई व्यक्ति या कोई बीमा धारक term insurance पॉलिसी को लेते समय अगर वह अपनी मेडिकल हिस्ट्री को छिपाता है या फिर वह अपने परिवार के सदस्यों की मेडिकल हिस्ट्री की सही सही जानकारी नहीं देता है और मृत्यु के बाद जब दावा की इंक्वायरी होती है उस समय ऐसे तथ्य सामने आ जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी वह मृत्यु दावा निरस्त कर दिया जाता है। यानी कि जब भी आपको term insurance पॉलिसी खरीदना हो तो आपको जब फॉर्म भरते हैं तो उस फॉर्म को भरते समय आपके, आपको फॉर्म के सभी प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना चाहिए और मेडिकल से संबंधित जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे वह प्रश्न आपसे संबंधित हो, चाहे वह आपके परिवार के सदस्यों से संबंधित हो, आपको सभी जानकारी सही सही ढंग से भरनी चाहिए। अब आपके मन में यह सवाल उठ सकता है कि मेडिकल हिस्ट्री का jeevan bima की पॉलिसी से या term insurance पॉलिसी से क्या लेना देना है। दोस्तों, jeevan bima पॉलिसियां जब भी की जाती हैं, चाहे वो term insurance पॉलिसी हो, चाहे jeevan bima की कोई ट्रेडिशनल योजना हो, वह एक स्वस्थ व्यक्ति का बीमा किया जाता है। कोई भी जीवन बीमा कंपनी किसी बीमार व्यक्ति का बीमा नहीं करना चाहती है और न ही करती है। अगर कोई व्यक्ति बीमार है, उसका इलाज चल रहा है और उस दौरान अगर उसका बीमा हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में अगर उसकी पॉलिसी में मृत्यु दावा आ जाता है तो उस पॉलिसी के मृत्यु दावे को निरस्त कर दिया जाता है। अच्छा, term insurance पॉलिसी की एक बड़ी विशेषता यह होती है कि कभी भी आप term insurance पॉलिसी खरीदने के लिए जाते हैं तो बीमा कंपनी आपकी मेडिकल हिस्ट्री की जांच करती है और उसके आधार पर यह निर्णय लेती है कि आपकी मेडिकल जांच में किन-किन जांचों को शामिल करना चाहिए। अब अगर आपने अपनी मेडिकल हिस्ट्री विस्तार से नहीं बताई है तो इस बिना पर आपकी मेडिकल जांच में कमी हो सकती है और यदि ऐसा होता है तो यह एक बहुत बड़ा कारण होता है जबकि बीमा कंपनी आपके term insurance पॉलिसी में पैदा हुए मृत्यु दावे को निरस्त कर देती है। इसके बाद एक अगला महत्वपूर्ण कारण यह भी है कि जब आप नई term insurance पॉलिसी खरीदते हैं और उससे पहले आपके जीवन पर पहले से कोई jeevan bima पॉलिसी चल रही है और आप उसका विवरण नहीं देते हैं, ऐसी कंडीशन में भी आपका मृत्यु दावा निरस्त किया जा सकता है। कई बार ऐसा होता है कि आप किसी एक जीवन बीमा कंपनी से आपने पहले से कुछ पॉलिसी ले रखी है, अब आप term insurance पॉलिसी लेना चाहते हैं और किसी दूसरी जीवन बीमा कंपनी से पॉलिसी लेना चाहते हैं, तो जब आप नई पॉलिसी लेने के लिए जाते हैं तो जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाता है उसमें आपसे पुरानी पॉलिसी का विवरण मांगा जाता है, लेकिन आपको लगता है कि आप वह जो नई पॉलिसी ले रहे हैं उस बीमा कंपनी से आपने कोई दूसरी पॉलिसी नहीं ली है, तो आपको वहाँ पर दूसरी बीमा कंपनी की वह जो पॉलिसी लिए हुए हैं उसकी जानकारी नहीं देनी है। लेकिन यदि आप ऐसा करते हैं तो यह गलत है, क्योंकि आपके जीवन पर कुल बीमा कितना होना चाहिए इसका अनुमान तभी लगाया जा सकता है जबकि आपके पिछले बीमे का विवरण कंपनी के पास पहुंचे।
तो यदि आप पहले से कोई jeevan bima पॉलिसी लिए हैं और अभी आप एक नई term insurance पॉलिसी लेने जा रहे हैं तो आपके लिए हमारा सुझाव यही होगा कि नई पॉलिसी में आप अपने पुराने सभी पॉलिसी का विवरण जरूर दें और अगर आपने किसी दूसरी जीवन बीमा कंपनी से पॉलिसी ली हुई है उस कंडीशन में भी उन पॉलिसियों का विवरण इस नई पॉलिसी में ज़रूर शामिल करें, ताकि जो आपकी बीमा कंपनी है जहां से term insurance पॉलिसी ले रहे हैं वह इस बिना पर आपके Death Claim को Reject न कर सके। इसके बाद अब देखिए, एक बहुत बड़ा कारण यह भी होता है, यदि आप उच्च जोखिम वाले खेलों में हिस्सा लेते हैं और यदि वहाँ पर मृत्यु दावा पैदा होता है तो बहुत सारी पॉलिसियों से या बहुत सारी बीमा कंपनियां ऐसे दावों का या ऐसे मृत्यु दावों को निरस्त कर देती हैं, उनके क्लेम का भुगतान नहीं करती हैं। देखिए होता क्या है, कई ऐसे खे-, खेल हैं जिनको उच्च जोखिम की श्रेणी में रखा गया है। जैसे में कार रेसिंग है। कार रेसिंग में मृत्यु होने की संभावना बहुत अधिक होती है। बाइक रेसिंग के खेल में अगर आप शामिल होते हैं तो वहाँ पर भी मृत्यु की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं। इसी तरह से पैराग्लाइडिंग है। तो इस तरह से कुछ ऐसे खेल हैं जिनमें अगर आप हिस्सा लेते हैं और उस खेल के दौरान आप किसी दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं और उस दुर्घटना के कारण आपकी तत्काल या आने वाले कुछ समय के बाद आपकी मृत्यु हो जाती है, लेकिन मृत्यु का कारण उस खेल में शामिल होना था, तब ऐसे मृत्यु दावों को भी बीमा कंपनी निरस्त कर देती है। तो अगर आप एक खिलाड़ी हैं और आप एक term insurance पॉलिसी लेने जा रहे हैं तो आपको यह ज़रूर पता कर लेना चाहिए कि आपकी जिस भी खेल में रुचि है, क्या आपकी जो, आप जो पॉलिसी लेना चाहते हैं या आप जिस जीवन बीमा कंपनी से पॉलिसी लेना चाहते हैं, वह कंपनी उस खेल को या उस खेल के दौरान मृत्यु होने पर क्या जो मृत्यु दावा है उसका भुगतान करेगी या नहीं करेगी। और इसके लिए देखिए मेरा सुझाव यह होगा कि आप किसी के बातों पर भरोसा ना करें, आप लिखित दस्तावेजों पर भरोसा करें। तो आप प्रयास यह करें कि जहां भी आप पॉलिसी समझने जा रहे हैं आप उनके ऑफिशियल जो दस्तावेज हैं आप उनकी जांच कर लें कि या वेबसाइट पर जाके जांच कर लें कि आप जिस खेल में रुचि लेते हैं उसका रिस्क कवर आप जो पॉलिसी ले रहे हैं उसमें मौजूद है या नहीं है। अब देखिए एक और भी बहुत बड़ा कारण होता है जिसके कारण कि मृत्यु दावे का भुगतान नहीं होता है और वह कारण है आत्महत्या। जी हाँ, अगर आप आत्महत्या कर लेते हैं और आत्महत्या करने के बाद आपकी पॉलिसी में जो दावा उत्पन्न होता है, अगर आपका नामनी वह दावा जीवन बीमा कंपनी में दायर करता है तो ऐसा दावा भी निरस्त कर दिया जाता है। लेकिन इसकी एक कंडीशन होती है। अगर आपने जीवन बीमा पॉलिसी खरीदी है, अगर पॉलिसी खरीदने के बाद पहले वर्ष में आत्महत्या के कारण मृत्यु दावा पैदा होता है या आपकी पॉलिसी बंद चल रही थी और आपने अपनी पॉलिसी को फिर से चालू कराया है और उसके बाद जिस तिथि को आपने अपनी पॉलिसी को फिर से चालू कराया है उस तिथि से एक साल के अंदर अगर आत्महत्या के कारण मृत्यु दावा आता है तब तो जीवन बीमा कंपनी उस मृत्यु दावे का भुगतान नहीं करेगी। लेकिन अगर एक साल के बाद अगर आत्महत्या के कारण मृत्यु दावा पैदा होता है तो ऐसी कंडीशन में मृत्यु दावे का भुगतान हो सकता है। ध्यान दीजिएगा, हो सकता है, मैं यह गारंटी नहीं कर रहा हूं कि भुगतान हो ही जाएगा। तो अगर आप एक ग्राहक हैं तो आप दिमाग में यह बिल्कुल मत सोचिएगा कि आपके दिमाग में ऐसा कुछ चल रहा है कि हमारी आर्थिक स्थिति खराब है और इस कारण से हम अगर आत्महत्या कर लेते हैं या सुसाइड कर लेते हैं तो पेमेंट हो ही जाएगा। ये मान के चलिए, ऐसे मृत्यु दावे का भुगतान कराना बहुत मुश्किल होता है, तो आप ऐसी कोई भी कदम नहीं उठाएं। इसके बाद एक और भी बहुत बड़ा कारण होता है जब मृत्यु दावे का भुगतान नहीं होता है, वह होता है धूम्रपान एवं मादक पदार्थों का सेवन करने के कारण। हालांकि जब आप एक जीवन बीमा पॉलिसी खरीदना चाहते हैं और ख़ासतौर से term insurance पॉलिसी खरीदना चाहते हैं तो वहाँ पर दो ऑप्शन दिए हुए होते हैं। अगर आप धूम्रपान का सेवन करते हैं तो वहाँ पर दिया हुआ होता है कि आप धूम्रपान के साथ आप बीमा पॉलिसी लेना चाहते हैं या धूम्रपान के बिना लेना चाहते हैं। तो अगर आपने धूम्रपान का चयन किया हुआ है तो उस समय आपको जो इसके टर्म और कंडीशन है इनको ध्यान से पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि धूम्रपान में कई चीज़ें आती हैं, कई चीज़ें नहीं आती हैं। तो अगर आप धूम्रपान के तहत पॉलिसी ले रहे हैं तो आपको यह पता कर लेना चाहिए कि धूम्रपान में किन किन पदार्थों को पदार्थों का जो रिस्क कवर है उसको शामिल किया गया है, यह बहुत ज़रूरी है। लेकिन यदि आपने धूम्रपान के बिना पॉलिसी को अगर आपने पॉलिसी परचेज की है और उसके बाद अगर मृत्यु का कारण धूम्रपान या मादक पदार्थों का सेवन होता है, जैसे मान के चलिए आप शराब पीते हैं या कोई भी दूसरा जो मादक पदार्थ है, आप ऐसा कोई नस, नशे वाली जो सामग्री है आप इसको यूज़ कर लेते हैं, सपोज that कि आप ड्राइव कर रहे हैं और उस दौरान एक्सीडेंट हो जाता है, तब भी ऐसा जो मृत्यु दावा होता है उस मृत्यु दावे का भुगतान जीवन बीमा कंपनियां नहीं करती हैं। तो दोस्तों, मैं तो आपसे यही कहूँगा कि अगर आपने जीवन बीमा की पॉलिसी खरीदी है, खासतौर से term insurance पॉलिसी खरीदी है, तो आपके लिए, आपके पैसों के लिए और आपके परिवार के भविष्य के लिए, इसके साथ ही आपकी जो term insurance पॉलिसी है उसके लिए भी यह ज़रूरी है कि आप मादक पदार्थों का सेवन छोड़ दें।
आइए अब हम एक अगले कारण को जानते हैं जिसके कारण कि मृत्यु दावे का भुगतान नहीं होता है, और वह होता है हत्या। अगर बीमा धारक की मृत्यु किसी हत्या के कारण हो जाती है तो तब भी यह जो jeevan bima कंपनी है उस मृत्यु दावे को निरस्त कर सकती है। हालांकि हत्या के मामले में हर हत्या को इसमें शामिल नहीं किया गया है, लेकिन हाँ, कुछ हत्या केसेस जो हैं उनको इसमें शामिल किया गया है। हम उसको भी डिस्क्लोज कर दे रहे हैं। जैसे मान के चलिए कोई ऐसा व्यक्ति है जो गैर संवैधानिक कार्यों में लगा हुआ है या आपराधिक कृत्यों में लगा हुआ है और उसकी मृत्यु इस गैर जो संवैधानिक कार्य हैं या जो आपराधिक कार्य हैं इनके कारण अगर उसकी हत्या हो जाती है तो उस हत्या के कारण जो मृत्यु दावा उत्पन्न हो रहा है उस मृत्यु दावे को जो जीवन बीमा कंपनियां हैं कभी भी स्वीकार्य नहीं करती हैं। दूसरा चीज, जैसे मान लीजिए कि आपने पॉलिसी में नॉमिनी बना दिया और नॉमिनी ऐसा है कि वह बीमा पॉलिसी के पैसे को लेने के कारण या किसी अन्य दूसरी वजह से बीमा धारक की हत्या कर देता है या उसके परिवार के सदस्य किसी अन्य कारणों से या बीमे का ही पैसा लेने के उद्देश्य से उसकी हत्या कर देते हैं, तब भी जो term insurance पॉलिसी का दावा होता है उसको निरस्त कर दिया जाता है। माफ़ कीजिएगा, मेरा मतलब है मृत्यु दावे से। इसके बाद अगला कारण होता है कि अगर मृत्यु किसी युद्ध में होती है या दंगे के कारण होती है तब भी ऐसे जो दावे होते हैं इनको निरस्त कर दिया जाता है। इन दावों को बीमा कंपनियां स्वीकार्य नहीं करती हैं। अच्छा, ऐसा नहीं है कि आप किसी दंगे में या युद्ध में शामिल हैं और उस समय चोट लग जाती है तो देखिए बीमा कंपनी क्या कहती है कि अगर युद्ध के कारण या किसी दंगे में आप घायल हो जाते हैं और उस चोट के कारण तत्काल या बाद में मृत्यु होती है तो ऐसे दावे को स्वीकार्य नहीं किया जाता है। दूसरी बात मैं आपसे यह भी कहना चाहूँगा कि अगर आप सेना में सेवारत हैं या पुलिस विभाग में हैं या किसी अन्य सुरक्षा बल में, मतलब अन्य सुरक्षा कार्यों में लगे हुए हैं, तो फिर आपके लिए हमारा सलाह यह होगा कि अगर आप term insurance पॉलिसी खरीदने जा रहे हैं या फिर jeevan bima की कोई भी पॉलिसी खरीदने जा रहे हैं तो आपको सबसे पहले यह जांच जरूर कर लेना चाहिए, क्योंकि देखिए आज सुरक्षा कारणों से आपको युद्ध में भी जाना पड़ सकता है, सुरक्षा कारणों से दंगा कंट्रोल करने में भी आपकी सेवा ली जा सकती है, भारत सरकार आपकी सेवा ले सकती है, और अन्य कई ऐसे जगह होते हैं जहां पर कि आपको जाना पड़ सकता है। तो अगर आप कोई jeevan bima पॉलिसी लेना चाह रहे हैं और ख़ास तौर से term insurance पॉलिसी लेना चाह रहे हैं तो विशेष तौर से आप यह जानकारी जरूर ले लें कि आप इस विभाग में कार्य करते हैं तो क्या आपके कार्यों के कारण अगर मृत्यु दावा पैदा होता है तो वह जो बीमा कंपनी है आपको मृत्यु दावे का भुगतान करेगी या नहीं करेगी।
तो इसकी जानकारी आप ज़रूर प्राप्त कर लें। दूसरा चीज़, अगर आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें विस्तार से आप यह बताएं कि आप कौन सी जॉब करते हैं, आप कौन सी सेवा करते हैं, इसकी जानकारी भी ज़रूर दें। इसके बाद अगर बीमा धारक की मृत्यु किसी प्राकृतिक आपदा या महामारी के कारण हो जाती है तब भी मृत्यु दावे का भुगतान खासतौर से term insurance पॉलिसी में नहीं होता है। आपदा का मतलब क्या है? आपदा का मतलब है जैसे मान लीजिए बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, या सपोज that कि अग्नि जल गई, मतलब ऐसी कोई भी प्राकृतिक आपदा अगर आ जाती है और उसके कारण बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है तब भी ऐसे मृत्यु दावे को जीवन बीमा कंपनी स्वीकार्य नहीं करती है। सपोज that अगर महामारी के कारण अगर बीमा धारक की मृत्यु होती है तो ऐसी पॉलिसियों के भी मृत्यु दावे बीमा कंपनियां स्वीकार्य नहीं करती हैं। जैसे में भी कोरोना आया था तो कोरोना के कारण अगर मृत्यु हुई तो बहुत सारी पॉलिसियों में मृत्यु दावे का भुगतान नहीं किया गया। इसके बाद एक और भी बहुत महत्वपूर्ण कारण होता है और वह होता है खास तौर से महिलाओं के लिए। अगर आप महिला हैं और आप term insurance पॉलिसी लेने के लिए विचार कर रही हैं तो आपको यह जानना होगा कि देखिए, प्रसव के दौरान या गर्भावस्था के कारण अगर किसी भी तरह का कॉम्प्लिकेशन होता है और उस कॉम्प्लिकेशन में यानी गर्भावस्था की समस्याओं के कारण अगर महिला की मृत्यु हो जाती है तो ऐसे मृत्यु दावे को भी term insurance पॉलिसी करने वाली जो बीमा कंपनियां हैं वह स्वीकार्य नहीं करती हैं। तो दोस्तों, चूँकि मैंने आपसे यह कहा हुआ था कि आप इस पूरी वीडियो को आखिरी तक देखिएगा और आखिरी तक देखने के बाद तब निर्णय लीजिएगा। दोस्तों, आखिरी में मुझको यह कहना है कि देखिए, भारत में बहुत सारी जीवन बीमा कंपनियां काम कर रही हैं और हर जीवन बीमा कंपनी अपने ग्राहकों के लिए अलग-अलग तरह की term insurance पॉलिसी लॉन्च करती है और हर पॉलिसी एक दूसरे से भिन्न है। तो जब भी आप पॉलिसी खरीदने के लिए जाते हैं तो यहाँ पर मैंने देखिए एक नॉर्मल वे में मैंने आपको बताया कि कब कब रिस्क कवर को बीमा कंपनियां रिजेक्ट करती हैं। तो देखिए, term insurance पॉलिसी अगर आप खरीदने जा रहे हैं तो निश्चित रूप से आपका एकमात्र लक्ष्य यह है कि कल की डेट में अगर आपको कोई कैजुअलिटी होती है, आप अगर इस दुनिया में नहीं रहते हैं तो आपके नॉमिनी को आसानी से बीमे की रकम मिल जाए। तो दोस्तों, बीमा पॉलिसी खरीदने से पहले गहनता से आपको अध्ययन जरूर कर लेना चाहिए और जब आप यह अध्ययन कर रहे हों तो यहाँ पर मैंने जितने जितने कारण बताए हैं इसकी जांच जरूर कर लें। कई जगह आपको मिलेगा जहाँ पर कि यहाँ पर जो मैंने आपको कारण बताए हैं उसमें कुछ सहूलियत मिलेगी और कई पॉलिसियों में या कई बीमा कंपनियों में ऐसा भी होगा कि जितना मैंने बताया है इससे थोड़ा सा बढ़कर भी जो है कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हों, टर्म और कंडीशन कुछ और बनाई हो।
तो अंत में मेरी सलाह आपके लिए यही होगी कि अगर आप एक बीमा पॉलिसी और ख़ास तौर से term insurance पॉलिसी लेने का विचार कर रहे हैं तो पॉलिसी की जिस भी पॉलिसी को लेना चाहते हैं उसके टर्म कंडीशन को ध्यान से पढ़ें और उसके बाद ही निर्णय लें। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि इस video में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो के नीचे जो लाइक की बटन बनी है उस पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा और वीडियो के कमेंट सेक्शन में यदि आपके अपने कोई प्रश्न हैं या फिर आपके कोई सुझाव हैं तो आप हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बता दीजिएगा। और यदि आप इसी तरह की लाभप्रद Jankariyon से भविष्य में भी अपडेट रहना चाहते हैं तो फिर मैं आपसे यही कहूँगा कि आप हमारे YouTube channel Ritesh L I C advisor को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, मुझे पता है आप अपना कीमती समय निकालकर आप हमारी इस वीडियो को देखते हैं, आप हमें प्रोत्साहित करते हैं और इस प्रोत्साहन के लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। धन्यवाद। Thank you very much.